नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम हमारे जनप्रतिनिधि में। आपके साथ मैं हूं सोनाली शर्मा। दर्शकों, हमारे कार्यक्रम जनप्रतिनिधि के जरिए हमारा उद्देश्य है, हमारा प्रयास है कि आपकी मुलाकात हम अपने जनप्रतिनिधि के से कराएं ताकि आप उनको और भी करीब से जान सकें और साथ ही विकास के क्षेत्र में उनका क्या योगदान है उसको भी आप समझ सकें। आज इसी कड़ी में एक बेहद खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं जिनका पूरा जीवन राजनीति के लिए ही समर्पित रहा है। छोटी सी उम्र में उन्होंने आरएसएस का दामन थामा और उसके बाद भाजपा से जुड़े और पार्टी को हर मोर्चे पर मजबूती प्रदान की। जी हाँ, अपने दायित्वों का निर्वहन करते हुए वह निर्विरोध राज्यसभा के लिए चुने गए। स्वागत करते हैं उत्तराखण्ड से राज्यसभा सांसद श्री नरेश बंसल जी का। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका, आपने समय निकाला और आप कार्यक्रम का हिस्सा बने।
नमस्कार, धन्यवाद।
तो चलिए दर्शकों, कार्यक्रम को आगे बढ़ाते हैं और सवालों के साथ और उनके जवाबों के साथ आपको नरेश बंसल जी के बारे में और जानकारी देते हैं। तो बंसल जी, सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, आप एक कुशल, अनुभवी और हरफन मौला राजनीतिक राजनीतिज्ञ के रूप में जाने जाते हैं। एक लंबा सफ़र आपने राजनीति का तय किया है, लेकिन इस सफ़र के बारे में भी जानेंगे, लेकिन सबसे पहले आपके व्यक्तिगत सफ़र की अगर बात की जाए सर, तो आपका जन्म कहाँ का है, आपका बचपन कहाँ पर बीता और जो शुरुआती शिक्षा दीक्षा है वो आपने कहाँ से ली?
सोनाली जी, मेरा जन्म देहरादून में ही हुआ है। एक निम्न मध्यम वर्गीय परिवार में मेरा जन्म हुआ। मेरे पिताजी एक आड़त की दुकान पर मुनीम थे। देहरादून की गलियों में मैं पल करके बड़ा हुआ और बचपन में ही मेरा संबंध राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से आया और मैं संघ स्थान पर जाने लगा। प्रारंभिक शिक्षा मेरी सिटी बोर्ड के स्कूल में हुई और ऊपर की शिक्षा छठी से बारहवीं तक यहीं पर राजा रोड पर साधुराम इंटर कॉलेज है, मैंने वहाँ से इंटर किया। डीएवी डिग्री कॉलेज से मैंने बीकॉम एमकॉम किया। तो इस प्रकार से मैं छात्र जीवन में ही चूँकि संघ के संपर्क में आया, शाखा जाने लगा एक नियमित स्वयंसेवक के रूप में, और गठनायक से लेकर ऊपर के दायित्व मिलते चले गए। जो जो काम मिला उसको करता चला गया, यहाँ तक आ गया।
बिल्कुल सर, एक छोटी सी उम्र में हमने जहाँ तक आपके बारे में जाना है, पढ़ा है, बहुत कम उम्र में आपने आरएसएस का दामन थामा। अब उस वक्त किस तरह का विचार मन में चलते थे कि समाज के लिए कुछ करना है, किस तरह से आपका झुकाव आरएसएस की तरफ रहा?
नहीं नहीं, बचपन में तो मैं अपने पड़ोस के मित्रों के साथ केवल खेलने के लिए गया। वो समय किसी प्रकार का कोई आगे का, मैंने लगभग आठ वर्ष की आयु में मैं संघ की शाखा में जाने लगा। लेकिन जाते जाते ये लगा कि संयमित, अनुशासित सब प्रकार के खेलना तो है ही है, तो बजाय इसके कि ऐसी जगह खेला जाए जहाँ एक दूसरे से मार पिटाई गाली गलौज होती हो, ऐसी जगह खेला जाए जहाँ खेल खेल में भी संस्कार है, हर चीज़ में संस्कार है। तो नियमित संघ की शाखा से जुड़ा और मैं चौदह पंद्रह वर्ष का था, नाइन्थ मैंने पास किया। तो संघ का जो प्राथमिक शिक्षा वर्ग होता है, जो उस समय दस दिन का होता था, मैं उसको करने के लिए गया। और उसकी भी बड़ी दिलचस्प कहानी है। जैसा मैंने बताया कि मैं निम्न मध्य वर्गीय परिवार का था, तो मेरे पास जाने के लिए पैसे नहीं थे और संघ में कोई भी काम मुफ्त में नहीं होता। वहाँ के गणवेश अपने पैसे से बनाना पड़ता है, कहीं जाना है तो उसका खर्चा अपना करना पड़ता है और प्रशिक्षण में जाना है तो उसका भी शुल्क देना पड़ता है। तो मुझे ध्यान है उस समय मुजफ्फरनगर में वो प्राथमिक शिक्षा वर्ग लगा, तो जाने के लिए किराया चाहिए और उसका शुल्क भी उस समय का दस दिन का शायद पंद्रह रुपये था, लेकिन मेरे पास वो थे नहीं। पर चूंकि जाना था तो मैंने डेढ़ दो महीना पहले उसकी प्लानिंग शुरू की और मैं स्कूल से आने के बाद लिफाफे बनाने लगा। उसमें से चार आठ आने रोज बचा करके जो मेरे प्रेरक थे, जिनसे मैंने सब कुछ सीखा, जिनके कारण मैं संघ को समझते हुए आगे बढ़ते हुए बढ़ता गया, श्री स्वर्गीय दयाचंद जी जैन, उनके पास में वो चार आठ आने रोज जमा करने लगा। और वो जब शुल्क जमा हो गया तो माताजी का तो यही कहना था, भाई कहाँ से पैसे कहाँ से आएंगे, कैसे जाएगा। तो उनसे कहा कि मैं चूंकि थोड़ा सा वो भी रहता ना बचपन में कि मैं मुख्य शिक्षक हूँ, मुझे मुफ्त में ले जाया जा रहा है, मुफ्त में नहीं ले जाया जाता। तो बड़ी दिलचस्प वो है। तो मैं गया करने के लिए, करके आया। तो इस प्रकार निरंतर फिर संघ से सारे दायित्व, गठनायक, गण शिक्षक, मुख्य शिक्षक, मंडल कार्यवाह, सायं कार्यवाह, प्रभात, नगर कार्यवाह, ये सब जिला संपर्क प्रमुख, जिला प्रचार प्रसार प्रमुख, ये सारे दायित्व जो जो आते गए करते चले गए।
बिल्कुल सर, आगे चलकर जब आप, आपने नौकरी वाली अवस्था जब आई, जब आपने नौकरी की शुरुआत करी और सामाजिक जीवन भी आपका एक और चलता रहा, तो किस तरह से सामंजस्य आप बिठाते रहे और किस तरह से बैलेंस बिठाते रहे, और उस वक्त क्या कोई अड़चन आपके सामने आई?
हाँ, अड़चने तो बहुत सारी आई। जैसे मैं बीकॉम फाइनल कर रहा था तब, और चूंकि मैंने बताया कि परिवार की स्थिति तो थी, पिताजी की आय उतनी नहीं थी और चार बहनें थी, हम दो भाई थे, सबसे बड़ा मैं ही था परिवार में, तो उसकी जिम्मेवारी भी थी उनको सहयोग करना। संघ के कार्यकर्ता के को जो संस्कार मिलता है उसमें ये मिलता है कि हर चीज़ में चुनौती का सामना करना और सबका सहयोग करना। परिवार में है तो वहाँ सहयोग करना, मित्रों में है तो उनमें सहयोग करना। तो इस प्रकार से मैंने उसमें अपना जो कुछ कर सकता था परिवार के उसमें, उसी में पढ़ते पढ़ते मैं एक टेस्ट देने चला गया, तो यमुना स्कीम में मेरी नौकरी लग गई। बीकॉम फाइनल कर रहा था मैं, हुआ नहीं था।
जी।
तो टाइप मैंने दोनों सीखी हुई थी, तो टाइपिस्ट के एग्जाम में मेरी नौकरी लग गई। दोनों टाइप मुझे आती थी। अचानक नौकरी लग गई तो मैं नौकरी करने लगा। उस समय मैं विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता था, कॉलेज में पढ़ता था, तो विद्यार्थी परिषद का दायित्ववान कार्यकर्ता भी था। तो करते करते उस नौकरी में कठिनाई आई। नौकरी में कठिनाई किस प्रकार की आई कि नौकरी मेरी लगी 74 में। मैं बीकॉम कर चुका था, पिचहत्तर में मैंने एमकॉम में एडमिशन लिया, प्रीवियस में नौकरी करते करते तब तक इमरजेंसी लग गई, तो उस नौकरी में वो कठिनाई आई। इमरजेंसी में मैं भूमिगत कार्यकर्ता के रूप में काम कर रहा था, जहां संघ के सब कार्यकर्ता, बड़े बड़े कार्यकर्ता वैसे जेल गए, सत्याग्रह जेल करके जेल गए, वहाँ चूंकि मेरी पारिवारिक स्थिति को देखते हुए संघ के ही नेताओं का अपने अधिकारियों ने मुझसे कहा कि भूमिगत काम करना है, तुमको जेल नहीं जाना। तो मैं जेल नहीं गया, लेकिन भूमिगत दायित्व लोग लंच करने के लिए जाते थे, मैं भूमिगत लिटरेचर का स्टेंसिल काटता था उस समय पर, वहीं के टाइपराइटर पर काटता था और पूरे सबको सब तक साहित्य पहुंचाता भी था।
जी।
यमुना स्कीम में तो यमुना स्कीम के भी सब अधिकारी सारे दफ्तरों में वो मेरे द्वारा साहित्य आएगा इसका इंतजार करते थे। तो वहाँ अड़चन क्या आई? अड़चन आई कि जो ये पचहत्तर से सतहत्तर तक चला, तो वहाँ से फरवरी में मुझे, जनवरी या फरवरी में सतहत्तर में एक नोटिस मिला कि आपका संबंध आरएसएस से है, क्यों ना आपकी सेवाएं समाप्त कर दी जाए। अब ऊपर वाला अपने आप मदद करता है, तो उधर वो पत्र मिला मुझे, उधर मेरी बैंक में नौकरी लग गई।
जी।
तो वो समाप्त करते इससे पहले मैंने ही त्याग पत्र दे दिया।
हम्म।
तो सतहत्तर में मैंने बैंक ज्वाइन कर लिया।
यानी कि कहीं ना कहीं रास्ते आगे खुलते चले गए।
हाँ, चुनौती भी आई, उस पर लड़के काम करते रहे तो रास्ता खुलता भी गया।
जी। बिल्कुल।
सर, अब राजनीति की बात करते हैं। सक्रिय राजनीति में जब आपने प्रवेश किया, भारतीय जनता पार्टी में आप शामिल हुए, तो वो दौर किस तरह का था और उसमें घर वालों का सहयोग किस तरह से मिला कि अब राजनीति में जाना है, आगे और काम करने हैं?
देखो, मैंने संघ के माध्यम से जो जो भी मुझे जिम्मेदारियां मिली, मैंने उन सब का निर्वहन किया और पूरी तरह से किया। तो संघ का कार्य करते करते मुझे विद्यार्थी परिषद में, जैसे मैंने बताया, बैंक में नौ, नौकरी लग गई तो भारतीय मजदूर संघ का मैं यहाँ महानगर का महामंत्री रहा, जिले का महामंत्री रहा, प्रदेश की कार्य समिति में रहा, बैंक की यूनियन का प्रदेश का जनरल सेक्रेटरी रहा, एन ओ बी डब्ल्यू का। तो इस प्रकार से उसमें सब करते हुए हिंदू जागरण मंच का दायित्व तो मेरे पास रहा। और 91 में जब भूकंप आया उत्तरकाशी का, तो उस समय भी मैं लगभग छः माह तक अवकाश लेकर के उसमें मैंने काम किया। संघ की ओर से मुझे उसका दायित्व भी मिला। और उस समय एक समिति बनी उत्तरांचल, पहले बनी उत्तरांचल भूकंप पीड़ित सहायता समिति, फिर उसी का नाम हुआ उत्तरांचल देवी आपदा पीड़ित सहायता समिति। तो संघ की ओर से मुझे उसका दायित्व दिया गया। 20 वर्ष तक मैं उसकी स्थापना से लेकर के उसका महामंत्री रहा, संस्थापक महामंत्री रहा, फिर 20 वर्ष तक रहा, फिर उपाध्यक्ष रहा, फिर अब राजनीतिक व्यस्तता में मैंने, मैं उसका संस्थापक सदस्य हूँ। उस समिति ने और सारे संघ परिवार ने मिलकर इतना काम किया, पूरा भटवाड़ी ब्लॉक गोद में लिया, 55 गांव लिए, उनका पुनर्वास, विकास, 400 से ऊपर मकान बनाए। तो अपनी भूमिका तो उसमें केवल एक कार्यकर्ता की है, लेकिन संगठन ने विश्वास करके वो काम दिया तो वो किया। राजनीति में भी चूंकि पहले मैं विद्यार्थी परिषद में रहा तो राजनीति रुचि होना स्वाभाविक है। तो राजनीति के काम में मैं अप्रत्यक्ष रूप से उन्नीस सौ चौहत्तर से ही रहा और एक जागरूक नागरिक के नाते संघ का कार्यकर्ता होते हुए भी, बैंक में नौकरी करते हुए भी राजनीति में सकारात्मक भूमिका ये मैं उस समय भी निभाता रहा, जिम्मेदारी लेकर के। पर जब राज्य बन गया, उत्तराखण्ड राज्य बना, उससे पहले भी जो संघ परिवार की उसमें भूमिका थी राज्य बनने में, उसमें अपने दायित्व का निर्वहन किया। जब राज्य बन गया तो फिर सभी ने बैठकर विचार किया कि मुझे राजनीति में जाना चाहिए। तो इस प्रकार से मैंने बैंक की नौकरी छोड़ी, मेरी चौदह साल की नौकरी बाकी थी।
क्योंकि मैंने भी एक संकल्प, बहुत बार नाम आता था, उससे पहले भी कई बार नाम आता था टिकट विकेट के लिए, लेकिन मैंने मैंने प्रयास किया। मेरा अपना मानना था कि राजनीति में जाना तो फिर पूर्ण रूप से जाना, नहीं तो नहीं जाना।
जी।
तो फिर मैं बैंक की नौकरी मैंने पहले छोड़ी, बाद में मैं राजनीति में आया।
बिल्कुल। और इस दौरान सर परिवार वालों का सहयोग किस तरह से रहा? क्योंकि एक तरफ आप नौकरी छोड़ रहे हैं, राजनीति में प्रवेश कर रहे हैं, आगे भविष्य कैसा रहेगा, तो कहीं ना कहीं जो माता-पिता हैं उनमें भी ये डर या कुछ रहा होगा, तो किस तरह से आपने सब लोगों को संभाला और बताया कि अब नौकरी नहीं है और आगे राजनीति में जाना है?
राजनीति में मैं जब आया तो पहले मेरी संभावना ये थी कि मैं 2002 में लक्ष्मण चौक विधानसभा से विधायक का चुनाव लड़ूंगा, लेकिन वो उन कारणों में नहीं जाऊंगा। 2002 में मैं नहीं लड़ा, तो उसके तुरंत बाद मुझे प्रदेश में महामंत्री संगठन का दायित्व मिल गया। बीजेपी में महामंत्री संगठन ये एक गंभीर दायित्व होता है और महामंत्री संगठन एक पूर्णकालिक कार्यकर्ता होता है जो स्वयं चुनाव नहीं लड़ता, बाकी सब कुछ करता है। चुनाव नहीं लड़ता, बाकी को चुनाव लड़ाता है। तो मैं उस भूमिका में आ गया, तो मैं फिर ये भूल गया कि मुझे चुनाव लड़ना है। तो सात वर्ष में प्रदेश का महामंत्री संगठन रहा, पूरे प्रदेश में मेरा दौरा रहता था, कार्यकर्ताओं के बीच में उठना बैठना आना जाना। परिवार का मुझे बड़ा सहयोग मिला, विशेष रूप से मेरी पत्नी का। बीस बीस पच्चीस पच्चीस दिन लगातार घर से बाहर रहना, कभी आना तो रात को आना, अगले ही दिन फिर जाना। तो पुराना ब्रीफ केस रखा, दूसरा ब्रीफ केस उठाया और चल दिए। घर पर भी दस दस बीस बीस लोगों का आना, उनका भोजन, उनके जलपान, सब व्यवस्था। और मैं चूंकि मेरी पारिवारिक स्थिति ऐसी नहीं थी मैं कोई नौकर रख सकता था, तो सब काम मेरी पत्नी ने किया और बड़ा सहयोग उसने दिया। उसके कारण मैं आज यहाँ तक पहुँचा।
बिल्कुल। धीरे धीरे आप आगे बढ़ते गए सर, और आपको कई दायित्व मिले पार्टी के भीतर, जैसे आपने बताया संगठन महामंत्री, कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष आप रहे, स्टार प्रचारकों की सूची में आपका नाम शामिल होता था लोकसभा चुनाव के दौरान, और तमाम जो आपकी जिम्मेदारियां आपको दी आप बखूबी निभाते रहे। लेकिन जैसे जैसे आप आगे बढ़ते रहे सर, मन में किस तरह क्या आ, किस तरह की आपकी धारणा चलती गई पार्टी के प्रति? कितना आपको लगता था, कभी डर भी लगता था कि जिम्मेदारियां मुझे लगातार मिल रही हैं, क्या मैं ये कर पाऊंगा? आगे जब बढ़ते रहे तो किस तरह की भावनाएं मन में आती रही?
नहीं, संघ की शाखा का और अधिकारियों का जो मार्गदर्शन और शाखा का जो संस्कार मिला वो ये बताता था कि अपना कर्तव्य करते चलो, जो होगा ठीक होगा। नेतृत्व पर, विचारधारा पर अडिग विश्वास।
उसके कारण ये लगता था कि हम सही मार्ग पर हैं, इसलिए कोई निराशा का भाव नहीं। और फिर मैंने तो हमेशा एक सूत्र मानकर मैं चला हूँ, मैं अपने सहयोगियों को भी उस सूत्र को कहता था कि राजनीति में काम करते करते जो मिल जाए वो अच्छा, राजनीति में काम करते करते जो मिल जाए वो अच्छा, जो ना मिले वो उससे भी अच्छा, क्योंकि वो प्रभु की इच्छा। तो मुझे कभी कष्ट नहीं होता था कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ, अपना कर्तव्य करते चलो, जो ईश्वर ने कराना है वो होगा।
बिल्कुल सर, आपने अपने दायित्व का बखूबी निर्वहन किया है और इसीलिए निर्विरोध आप राज्यसभा सांसद चुने गए। ये पारी और इससे पहले की पारी कितनी अलग आप महसूस करते हैं? नई जिम्मेदारी है, बहुत लोगों की उम्मीद और आकांक्षाएं आपसे जुड़ी है, तो अब जो दायित्व मिला है, अब जो जिम्मेदारी है, वो पहले के तमाम दायित्वों से कितनी अलग है?
निश्चित रूप से पहले अधिकांश भूमिका संगठनात्मक थी, अब जनप्रतिनिधि के रूप में अपेक्षाएं ज़्यादा हैं और राज्यसभा का सांसद चुना हूं तो पूरे प्रदेश की अपेक्षाएं हैं, क्योंकि पूरा प्रदेश कॉन्स्टिट्यूएंसी है। तो यही चाहता हूं, ईश्वर से भी यही प्रार्थना करता हूं कि वो शक्ति दे, सामर्थ्य दे कि सहज सरल स्वभाव बना रहे और जो आकांक्षाएं हैं उनको मैं पूरी कर सकूं।
बिल्कुल, तो राज्यसभा सांसद होने के नाते बंसल जी, अब आपका विजन किस तरह का है, क्या रोड मैप है आने वाले सालों में, किस तरह से आप अब उत्तराखण्ड को विकास के पथ पर और अग्रसर करना करते हुए देखना चाहेंगे, तो किस तरह का रोड मैप अब आपका है?
देखो, विकास तो जब से मोदी जी आए हैं उसकी दिशा ही बदल गई है। मोदी जी के मजबूत नेतृत्व में कौन सा सेक्टर ऐसा है जिसमें आप कहेंगे विकास नहीं हो रहा, चाहे वो बुनियादी ढांचा हो, बड़े बड़े फ्लाईओवर बन रहे हैं, बड़े बड़े नेशनल हाईवे बन रहे हैं, बड़े बड़े, आप, आप उत्तराखण्ड में ही देखिए ऑल वेदर रोड बन रही है, सारी रोड चौड़ी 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 हो रही है, सब कुछ। ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन चालीस साल से जो डिमांड थी, जो यहाँ की एक लाइफ लाइन बनेगी। तो इस प्रकार से विकास के विजन तो मोदी जी का जो है उस विजन को लेकर के ही हम आगे बढ़ें और उत्तराखण्ड के परिप्रेक्ष्य में उसका जितना लाभ उठा सकते हैं, और उत्तराखण्ड के प्रति उनकी चूँकि विशेष लगाव भी है उनका उत्तराखण्ड से, तो हमारा तो प्रयास यही होगा कि उनके उस लगाव का लाभ उठा करके उत्तराखण्ड को जितना कुछ आ, केंद्र से प्राप्त हो जाए और उत्तराखण्ड का विकास, जैसे उत्तराखण्ड देवभूमि है, देवभूमि के अनुसार इसका विकास हो, पर्यटन बढ़े, तीर्थाटन बढ़े, वीर भूमि है तो सैनिकों के कल्याण के काम हों, पांचवा धाम बने सैनिक धाम, और जल शक्ति यहाँ पर है उसका उपयोग हो, जनशक्ति है उसका उपयोग हो, जंगल हैं उनका ठीक उपयोग भी हो और उनका उत्तराखण्ड को लाभ भी मिले इन सब चीज़ों का। तो मेरा प्रयास यही होगा।
बिल्कुल सर, ये भी जानना चाहेंगे आपसे कि आ, कुछ ऐसे क्षेत्र या कोई ऐसे सेक्टर्स आपको प्रदेश में लगते हैं जहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है, आ, जो दूसरे राज्यों के मुकाबले उत्तराखण्ड कहीं ना कहीं उन चीज़ों में कहीं पीछे ना रह जाए, ऐसे में कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ पर आप चाहते हैं कि आपका फोकस आने वाले सालों में ज़रूर रहेगा?
देखिए, एक तो मेरा फोकस ये रहेगा कि यद्यपि कृषि भूमि कम है लेकिन किसानों की आय बढ़े, किसानों को लाभ मिले और पर्वतीय क्षेत्र में हमारे पास बहुत बड़ी संभावना ऑर्गेनिक खेती की है, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग की है, इस ओर उत्तराखण्ड आगे बढ़े, इस पर मैं ज़रूर फोकस करना चाहूँगा। बेरोजगारी कम हो, युवाओं को मिले, स्किल डेवलपमेंट के काम हो। अभी मैं स्किल डेवलपमेंट की जो पार्लियामेंट की कमेटी है, स्टैंडिंग कमेटी ऑन लेबर, उसमें स्किल डेवलपमेंट भी है, उसमें मैं सदस्य नामित हुआ हूँ। तो मेरा प्रयास रहेगा कि नौजवानों को उनका स्किल डेवलपमेंट हो, उनको रोज़गार के अवसर प्राप्त हों, प्रदेश के अंदर अब जा नया इन्वेस्टमेंट आए और ऑर्गेनिक खेती की ओर बढ़ें। जो खेती में समस्याएं हैं पहाड़ की, उनको दूर करने का प्रयास, जैसे जानवरों की समस्या है और है, तो इस प्रकार की सब चीज़ों पर मिलजुल करके सब लोग करेंगे।
बिल्कुल, और कहीं ना कहीं जो पलायन की समस्या भी देखने को मिलती है उत्तराखण्ड में, उसको लेकर भी आप क्या सोचते हैं और उसको रिवर्स माइग्रेशन में कहीं ना कहीं तब्दील करने में आप किस तरह से आगे देख रहे हैं चीज़ें?
देखो, मेरा इस मामले में मानना है कि पलायन को ये देखना पड़ेगा कि पलायन किस कारण से है। जैसे एक पलायन इसलिए होता था कि बहुत कठिनाई थी, सड़कें नहीं थी, सुविधाएं नहीं थी। अगर हम वो सुविधाएं पहुंचा दें, जैसे अब अटल जी की प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, 2000 की आबादी से लेकर आज वो 250 की आबादी पर पहुंच गए, 250 की आबादी तक के गांव जुड़ गए, तो वो समस्या खत्म हो गई दूर दूर तक पैदल चलने की। वहाँ पर पानी है, शिक्षा है, स्वास्थ्य है, ये सब चीज़ें हो जाएं और इसके बाद भी पलायन हो तो मैं उस पलायन को बुरा नहीं मानता। इसके बाद, क्योंकि पलायन तो ये व्यक्ति की प्रवृत्ति है, वहां बैठे व्यक्ति को अगर कम आय हो रही है और उससे ज़्यादा दूसरी जगह मिल रही है, उसका स्किल डेवलपमेंट हो गया है और वहां पर उसके लिए स्कोप नहीं है। हर जगह तो फैक्ट्री नहीं लग सकती ना। कोई इंजीनियर बन गया बढ़िया, जो दूर सुदूर गांव का इंजीनियर बन गया, बढ़िया सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन गया, उसको 25 लाख का पैकेज बाहर मिल सकता है, वहां तो कोई चीज़ है ही नहीं, कहाँ से मिलेगा। तो वो पलायन विकास को इंगित करता है, वो पलायन बुरा नहीं है।
हम्म।
हाँ, इतना जरूर है कि उस पलायन पर जो जाए वो जरा जहां से आया वहां की भी चिंता करता रहे, साल दो साल में वहां भी आता रहे।
हम्म।
तो इस प्रकार से पलायन के जिस कारण से पलायन है उन कारणों को दूर करने में सभी का सहयोग रहेगा, सब लोग मिलजुल के करेंगे इसको।
बिल्कुल। और एक आखिरी सवाल और आपसे पूछना चाहेंगे, तमाम जो हमारे युवा हैं जो राजनीति की ओर देखते हैं और अपना भविष्य राजनीति में देखना चाहते हैं, लेकिन कुछ कारणवश आगे कदम नहीं बढ़ाते, उन तमाम यु, युवाओं को आप क्या सलाह देना चाहेंगे कि राजनीति में प्रवेश करें? अगर देश का भविष्य बदलना है तो राजनीति कितनी अहम है, तो उन तमाम युवाओं को आप क्या कहना चाहेंगे सर?
देखिए, मेरा तो एक ही मानना है, कहना है और मैंने जो सीखा है, सबसे पहली बात तो अगर आप राजनीति को केवल सत्ता चढ़ने की सीढ़ी मान करके चले गए तो वो स्वार्थ हो गया। राजनीति को सेवा का माध्यम मान करके करेंगे तो करने में भी आनंद आएगा और राजनीति का उद्देश्य भी पूरा होगा। आपसी प्रतिस्पर्धा भी वो नहीं होगी जो गला काट होती है, एक दूसरे का करेक्टर एसिनेशन और बाकी सब चीजें देखने को मिलती है। केवल इसके लिए एक ही है, और बीजेपी इसी सिद्धांत पर काम करती है, कार्यकर्ताओं का यही प्रशिक्षण होता है कि सेवा से संगठन, संगठन से राजनीति, राजनीति से विकास की अंतिम सीढ़ी पर बैठे हुए व्यक्ति के चेहरे पर मुस्कान लाना, उसकी आवश्यक आवश्यकताएं कम से कम रोटी, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये उसकी पूरी हो सके, इसके लिए अगर सोचकर राजनीति में आए तो फिर सफलता असफलता की गणना नहीं होगी, अपने कर्तव्य की पूर्ति होगी, उसको करने में जितना करेंगे आनंद आएगा। अन्यथा तो व्यक्ति यही सोचता रहेगा, यार मुझे दस साल हो गए, मुझे तो विधायक का टिकट नहीं मिला, तो कुंठित रहेगा, और कुंठित व्यक्ति फिर सेवा का काम नहीं कर सकता। केवल उसको सेवा मानकर काम करेंगे तो जैसा मैंने पहले कहा कि राजनीति में काम करते करते जो मिल गया वो अच्छा है, क्योंकि वो उसकी भी आवश्यकता है, लेकिन नहीं मिला तो वो उससे भी अच्छा, क्योंकि वो प्रभु की इच्छा। तो आदमी आनंद के साथ राजनीति करे।
बिल्कुल, और युवाओं को राजनीति की ओर ज़रूर बढ़ना चाहिए।
बिल्कुल, सज्जन लोगों की आवश्यकता है राजनीति में। अगर सज्जन लोग, युवक युवक कुछ भी परिवर्तन कर सकता है, देश के अंदर, किसी भी देश के अंदर कभी कोई क्रांति किसी भी प्रकार की हुई तो युवक ने की, बदलाव किया तो युवक ने लाया, क्योंकि उसके अंदर रिस्क लेने की सामर्थ्य होती है, ऊर्जा होती है। इसलिए युवकों को तो मैं विशेष रूप से कहता हूं कि वो राजनीति के अंदर भाग लें, पर राजनीति को प्रोफेशन न बनाएं, प्रोफेशन के लिए अपना काम करें, स्किल डेवलपमेंट करें, सेवा के लिए राजनीति करें। ये मेरा निवेदन है।
बिल्कुल, बहुत अहम बात आपने आज हमारे माध्यम से दर्शकों को की। आपने हमारे लिए अपना समय निकाला सर, कार्यक्रम का आप हिस्सा बने, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
नमस्कार, धन्यवाद।
तो दर्शकों, उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारा ये कार्यक्रम पसंद आया होगा। अगली बार एक और हस्ती से आपको रूबरू कराएंगे, तब तक ले इजाज़त दीजिए, नमस्कार।